नमस्ते मित्रों, मैं श्रीकांत स्वागत करता हूं आपका IamBlogger.in पर। अभी हाल ही में खबर आई है कि तालिबान ने जो वैक्सीनेशन ड्राइव था वो जि-, जितने हिस्से पर उन्होंने कब्जा कर लिया, ये क्लेम किया जा रहा है कि पैंसठ प्रतिशत हिस्से पर उन्होंने कब्जा कर लिया है, वहाँ पर वैक्सीनेशन ड्राइव को बंद कर दिया है। तो बहुत सारे लोग तालिबान के समर्थन में हैं, उनके खुले कमेंट्स, नंगे कमेंट्स हम कह सकते हैं कि फेसबुक, यूट्यूब पर, इन सब वीडियो पर वायरल होते दिखते हैं हमें। तो उन्हें जानकारी दी जाए, दे रहा हूँ मैं कि कैसे तालिबान जो विकास के कार्य उन्हें भी बंद कर रहा है। पहले तो बात है कि तालिबान एक आतंकवादी संस्थान है और अगर उनके आजकल स्पोक स्पोक्स पर्सन आने लगे हैं न्यूज़ चैनल्स पर, न्यूज़ चैनल वाले इज्जत से उन्हें बैठाते हैं। ऐसे बेशरम, ऐसे जाहिलों को गोली मार दिया जाना चाहिए, उन्हें स्पोक्स पर्सन की तरफ नहीं बैठाना चाहिए। और तालिबान से भी बड़ा जो आतंकवादी संस्थान है वो अमेरिका है, क्योंकि ऐसे हालात करके वहाँ वो जा रहा है। जब तालिबान वहाँ पर दूसरे धर्मों के जो जैसे गुरुद्वारे को नष्ट किया उन लोगों ने, मतलब वहाँ अपमान किया गया, इस ये खबरें भी चल रही हैं। तो वो सब दूसरे धर्म वो छोड़िए, वो मानवता इंसानियत को ख़त्म करने के लिए राह पर चल रहे हैं तालिबानी। तो अब मैं यही कहूँगा कि अमेरिका एक तालिबान से भी बड़ा आतंकवादी संस्थान है जिसने 20 साल तक आकर क्या किया नहीं किया है किसी को नहीं पता, मगर लास्ट में वो छोड़कर जा रहा है। तो उन लोगों ने मतलब अफगानिस्तान को पूर्ण रूप से जो पहले की स्थिति थी, उन्होंने आतंकवादियों के साथ ही जीने को अपने को मुकम्मल मान लिया था, अपना अपना मान लिया था कि हम लोग ऐसे ही जिएंगे। मगर अब वो क्या करेंगे? अब तो एक बार विकास को देख चुके हैं, कई सारे देशों से सहायता प्राप्त कर कर वहाँ विकास हो रही थी। उस विकास को देखने के बाद वहाँ स्पोर्ट्स हुआ, एजुकेशन हुआ, मेडिकल फील्ड हुआ, हर क्षेत्र में विकास दिखाई दे रहा था। मगर वो सारा विकास अब बंद हो गया है। अब ये आतंकवादी संस्थान वहाँ का कुछ दिनों में सरगना बन जाएगा और वहाँ का स्थिति बद से बदतर हो जाएगा। लोग वहाँ पर अपील कर रहे हैं, मगर सारे जो देश हैं, वो कोई भी देश हो, अमेरिका हो, जर्मन हो, इंग्लैंड हो, भारत हो, सब चुप बैठे हुए हैं। और सिर्फ पाकिस्तान वहाँ मज़े ले लूट रहा है। कुछ मतलब अलग सा ये आ रहा है। अरे कुछ नहीं, अगर जो वहाँ पर तालिबानी जिन लोगों को मार रहे हैं, अगर वो दूसरे धर्मों के खिलाफ है, वहाँ तो वो इस्लाम के लोगों को ही मार रहे हैं। तो तालिबानी आतंकवादियों का कोई कैसे समर्थन कर सकता है? इन बातों पर ध्यान देना चाहिए लोगों को। मान लीजिए लोग यहाँ पर तालिबान का विरोध नहीं कर सकते हैं, ये जो लोग जिनके पास पावर है, जिनके पास मिलिट्री पावर है, वही लोग विरोध कर सकते हैं। तो तालिबान कोई विकास नहीं कर रहा, उनके स्पोक्स पर्सन को किसी पर नहीं, अगर कोई चैनल उनके संग सहानुभूति रखता है उस चैनल को निगाह रखना चाहिए, वो चैनल आतंकवादियों का मदद कर रहा है, इस पर जानकारी रखनी चाहिए। दोस्तों इसका विरोध हम लोग यही कर सकते हैं कि ट्विटर कर ट्वीट कर सकते हैं बड़े बड़े नेताओं को हम लोग कि वहाँ तालिबान से अफगानिस्तान को बचाया जाए, मगर यहाँ से हम लोग कुछ मतलब एक तरह से कहा जाए तो कुछ भी नहीं कर सकते हैं। तालिबान एक आतंकवादी संस्था है, ये हमेशा याद रखें, और वो कभी नहीं सुधरने वाला है। और अमेरिका उससे भी बड़ा आतंकवादी संस्था है, क्योंकि उन्होंने अफगानिस्तान को मजबूर कर दिया ऐसे हालात में जीने के लिए। वो बीच में छोड़कर भाग रहा है अफगानिस्तान को, जो उन्हें वो पूरा विकास करके जाना चाहिए था कि वो मिलिट्री वहाँ के लड़ पाती इन आतंकवादियों से, और उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया और अपना मौका आया जितना दिन वहाँ पर रहे और अब छोड़कर भाग रहे हैं। धन्यवाद दोस्तों। ऐसे मतलबी बेमतलबी दोस्तों से भी बचकर रहना चाहिए। भारत भी अमेरिका से काफ़ी करीबी दिखा था, उसे अमेरिका से दूरी बनाकर ही रखना चाहिए, क्योंकि ऐसे घटिया दोस्त किसी काम के नहीं है। धन्यवाद दोस्तों, अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें, मास्क पहनें।